जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका Shaurya of soldiers online YouTube platform पर। साथियों, आज हम बात करेंगे केंद्रीय कर्मचारी जो भी है उनके बच्चों की शिक्षा के लिए cea children education allowance जो मिलता है उनके रूल्स वगैरह के बारे में। ये बहुत ही इजी वे के अंदर मैं आपको बताऊंगा। साथियों, क्या होता है कि एक बच्चे के लिए दो हज़ार दो सौ पचास रुपये, दो हज़ार दो सौ पचास रुपये प्रति माह के हिसाब से बारह महीने का एजुकेशन के लिए मिलता है, तो ये टोटल मिला के होता है सत्ताईस हज़ार। इतना आपको पता होगा। तो अब ये कितने बच्चों के लिए मिलता है? तो साथियों, आपको पता होगा ये केवल दो बच्चों को ही मिलता है, लेकिन हो सकता है किसी के तीन बच्चे हैं, कई तो उठाते भी है। तो इसके लिए है कि यदि जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं, यदि पहला सिंगल बच्चा है अगले जुड़वा बच्चे पैदा हो जाते हैं तो उनको तीन बच्चों के लिए ही मिलेगा। लेकिन अगले पहले प्रयास में ही जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं तो फिर केवल दो बच्चों की ही अनुमति होती है, उन दो बच्चों के लिए ही cea आप क्लेम कर सकते हो। अब कई बोलते हैं कि सौतेला बच्चा होता है या गोद लिए हुआ होता है, तो उनके यदि डॉक्यूमेंटेशंस पूरे हैं, आपने उनको गोदनामा बनवाया है, तो आप उनके लिए भी अपने cea का फॉर्म भर सकते हो और सत्ताईस हज़ार रुपये प्रति वर्ष उनके एजुकेशन के लिए उठा सकते हो। अब क्या बात होती है कि किसी किसी के बाय बैड लक बच्चा दिव्यांग है तो उसको cea कर्मचारी को डबल मिलता है उसके लिए, यानी चौवन हज़ार प्रति वर्ष मिलता है, सत्ताईस हज़ार का दोगुना कर दिया जाएगा डबल। यदि बच्चा दिव्यांग है, यानी कि कोई कमी हो, उसका लिए एक दिव्यांग सर्टिफिकेट बनता है, वो आप अप्लाई कर देते हैं, साथ में लगा देते हैं तो डबल मिलता है। अब हम अगली बात करते हैं कि अगर बच्चा हॉस्टल में पढ़ता है तो उसको छः हज़ार सात सौ पचास रुपये, कितना? छः हज़ार सात सौ पचास रुपये प्रति महीने के हिसाब से साल का इक्यासी हज़ार मिलेगा। अब एक साल का इसको टोटल कर लेते हैं, छः हज़ार सात सौ पचास को अपन मल्टीप्लाई, तो उस हिसाब से ये मिलता है। अब साथियों, जो हॉस्टल फीस है एटी वन थाउजेंड, ये सेपरेट मिलेगी, इसके साथ साथ में जो एजुकेशन अलाउंस है सत्ताईस हज़ार वो भी मिलेगा। तो टोटल कितना हो जाता है, इक्यासी हज़ार प्लस सत्ताईस हज़ार, टोटल एक लाख आठ हज़ार रुपये। यानी कि प्रत्येक एक बच्चे के लिए एक साल का यदि आप चिल्ड्रन का एजुकेशन से संबंधित खर्चा देखें तो एक लाख आठ हज़ार रुपये होता है। तो इसको अवेल करना चाहिए। अब आइए आगे बढ़ते हैं। जो इक्यासी हज़ार है मैंने आपको बता दिया है, इसके लिए एक रूल है कि आपका जो हॉस्टल है वो पचास किलोमीटर दूर होना चाहिए आपके रेजिडेंस से, तब ही इसका बिल पास होता है इक्यासी हज़ार हॉस्टल का। यानी आपके बालक है जिनके लिए आप हॉस्टल फीस उठाना चाहते हैं, वो आपके जो एच आर ए जहाँ से घर के लिए उठाते हो वहाँ से पचास किलोमीटर फार अवे होना चाहिए, तब ही ये मिलेगा। अब अगले रूल नंबर आठ की हम बात करते हैं, जो काफ़ी बेसिक लेवल के अंदर लोगों को कंफ्यूज करता है। इसमें लोग ये कंफ्यूज होते हैं कि सर प्राइमरी, एल के जी, यू के जी इस टाइप की बहुत क्लासेस बना रखी है। फर्स्ट क्लास में बच्चा जाता है, उससे पहले लेवल के ऊपर भी काफ़ी क्लासेस कई स्कूलों में बना रखी है, कई बोर्ड्स ने बना रखी है, जैसे किसी कोई बोलते हैं प्राइमरी है, कोई बोलता है एल के जी है, कोई बोलता है यू के जी है, तो उनका क्या कर रहे हैं, उनके कितने क्लेम से पास होंगे। तो साथियों उन कितनी भी क्लासेस हो, कैसी भी क्लासेस हो, उनके लिए फर्स्ट से क्लास से पहले तक वाले बच्चों के लिए दो साल का cea आप क्लेम उठा सकते हैं और उसके बाद में फर्स्ट से लेकर ट्वेल्थ तक का लगातार बारह साल का सत्ताईस हज़ार प्रति वर्ष के हिसाब से उठा सकते हैं। तो दो वो और बारह क्लास का वो, टोटल चौदह बार आप cea एक बच्चे के लिए भर सकते हो पूरी लाइफ में, यानी बारहवीं तक के लिए शिक्षा के लिए कोई आपके आपत्ति नहीं है। लेकिन कई बच्चे दुर्भाग्यवश फेल हो जाते हैं तो एक क्लास के लिए उसको डबल मिल सकता है। मान लो टेंथ बोर्ड में फेल हो जाए या ट्वेल्थ में बोर्ड हो जाए, फेल हो जाए, तो वापस उनको री करने के ऊपर एक बार cea और मिल सकता है। तो अब आइए, अगर बच्चा की उम्र बीस हो जाए और बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण होने तक उसमें जो भी पहले होगा वही मिलेगा, यानी कि आपको अपने बच्चे को बीस साल तक की आयु के अंदर अंदर बारहवीं क्लास करवा देनी है। यदि वो बीस साल से अबव हो गया और उसके बाद में बारहवीं कर रहा है और फिर आप उसका cea भर रहे हो, children education allowance का फॉर्म भर रहे हो, क्लेम लेना चाहते हो, तो आपको नहीं मिलेगा, उसका बिल पास नहीं होगा साथियों। यानी कि बीस साल तक की आयु में चाहे से कैसे भी प्राइमरी करवाओ, किसी में फेल हो जाए, यानी बीस साल तक की तक के अंदर उसको बारहवीं पास करवा देनी है। रूल ग्यारह कहता है कि अगर बच्चा दसवीं कक्षा के बाद में अथवा अन्य कोई कोर्स करता है तो दसवीं के बाद दो साल तक उसे मिलेगा। यानी कोई बच्चे दसवीं के बाद में ग्यारहवीं बारहवीं न करके कोई कोर्स करते हैं, डिप्लोमा वगैरह करते हैं आईटीआई की तरह, तो उनके लिए भी उनको दो साल तक का मिलेगा। रूल बारह में ये एक नियम और भी है कि यदि किसी कर्मचारी अधिकारी स्टाफ की मृत्यु हो जाती है तो उनके दो बच्चों को नियमित होने तक उनके बच्चों के वह मिलेगा, बशर्ते कि उनके माता-पिता जो जीवित है किसी भी राज्य, यानी कि उनका कोई अलग हो, किसी भी राज्य सरकार या अर्धसैनिक आदि में नौकरी न करता हो, वे अपना पूरा बल यहाँ से बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं उस कर्मचारी को जो कार्य करते हैं वहाँ जमा कराना होगा। यदि फादर मदर की किसी की डेथ हो जाती है और दूसरा उनका पार्टनर राज्य सरकार की या अन्य केंद्र सरकार की नौकरी में तो नहीं मिलेगा, वरना उनको मिलेगा। साथियों कुछ ये विशेष रूल्स थे cea से संबंधित, आपको यदि पसंद आए तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और यदि आपके मन में कोई क्वेश्चन रेज हो रहा है तो मुझे ज़रूर पूछिएगा, मैं आपको सटीक आंसर आपको ज़रूर प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा। तो ये थे कुछ विशेष टॉपिक्स, इसके अंदर कुछ क्लरिकल मिस्टेक्स होते हैं, हो गई होगी तो उसके लिए I am sorry for that, क्योंकि टाइपिंग में मिस्टेक हो सकती है। मिलते हैं कोई अच्छी जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए साथियों जय हिंद, जय भारत।